प्यारे विद्यार्थियों, आज हम कक्षा छः विषय हिंदी परख 2023 सीज परीक्षा स्टेट एजुकेशनल अचीवमेंट सर्वे 2023 का जो हिंदी का पेपर है उसका हल प्रारूप देखेंगे। आशा है आपको ये वीडियो पसंद आएगा। प्यारे विद्यार्थियों, मेरे चैनल Navjal Education Silarpur को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें तथा कमेंट करें। कौन सा चित्र हाथियों को दिखाता है? यहाँ हाथियों का दिखाने वाला चित्र यह है। चित्र से मेल खाता शब्द चुने। चित्र से मेल खाता शब्द कार है। चित्र से मेल खाता शब्द चुने। चित्र से मेल खाता शब्द बाग है। चित्र से मेल खाता शब्द चुने। यहाँ चित्र से मेल खाता शब्द कुर्सी है। कौन से दो शब्द एक ही अक्षर से शुरू होते हैं? बल्ब और बर्तन। कौन से दो शब्द एक ही अक्षर से शुरू होते हैं? गुलाब और गेंदा। कौन से दो शब्द एक ही अक्षर से शुरू होते हैं? बकरी और बंदर। दो बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, कौन सा चित्र दिखाता है? ये सी वाला चित्र दो बच्चों को फुटबॉल खेलते हुए दिखाता है। आपके मित्र के पास कुत्ता है, वह कुत्ते को खाना खिला रहा है। यह कौन सा चित्र दिखाता है? ये बी वाला चित्र दिखाता है। तीन बच्चे तालाब में हैं, उनके पास एक गेंद है, वे गेंद से खेल रहे हैं। यह कौन सा चित्र दिखाता है? ये ए वाला चित्र दिखाता है। ये तीन बच्चे हैं, ये गेंद है और तालाब में खेल रहे हैं।
ये एक गद्यांश दिया गया है। इस गद्यांश के हिसाब से हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। कितने बच्चों के बीच काम बांटा गया है? तीन बच्चों के बीच काम बांटा गया है। शुक्रवार को झाड़ पोंछ किसे करना है? शुक्रवार को झाड़ पोंछ रीता को करना है। दूध खरीदना किसका काम है? दूध खरीदना रोहित का काम है। बच्चे या बच्चों द्वारा किस दिन पौधों में पानी दिया जा रहा है? सोमवार को पौधों में पानी दिया जा रहा है। रोहित सोमवार को क्या काम करता है? रोहित सोमवार को आँगन साफ करता है। ये एक अन्य गद्यांश और दिया गया है। इस गद्यांश के आधार पर हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। किसान अधिकतर गांव में रहते हैं। वह फसलें उगाता है और जानवर पालता है। बैल क्या करते हैं? बैल खेत जोतने का काम करते हैं। किसान बहुत सरल जीवन जीते हैं। किसान क्यों महत्वपूर्ण हैं? वे हमारे भोजन उगाते हैं। ये एक अन्य गद्यांश और दिया गया है। इस गद्यांश के आधार पर हमें प्रश्नों के उत्तर देने हैं। नीतू कहाँ जा रही है? नीतू दूध पहुँचाने के लिए जा रही है। नीतू के सिर पर क्या रखा है? दूध का बर्तन रखा है। दूध बेचकर वह पैसे का क्या करेगी? अंडे खरीदेगी। बर्तन जमीन पर क्यों गिरा? नीतू ने सपने में सिर हिलाया, इसलिए बर्तन जमीन पर गिर गया। कहानी से हमें क्या सीख मिलती है? आपको समय से पहले बहुत अधिक योजना नहीं बनानी चाहिए। ये कहानी से हमें सीख मिलती है।